नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग patna high court के जो असिस्टेंट का एग्जामिनेशन होने वाला है उसके बारे में जानेंगे, उसके सिलेबस के बारे में जानेंगे। और डिटेल में जाने के पहले सबसे पहले ये बता दूं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे द्वारा बिहार और झारखंड से संबंधित महत्वपूर्ण सभी एग्जामिनेशन की तैयारी करवाई जाती है। बेसिकली ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तैयारी हो रही है, लेकिन अभी ज़्यादातर हमारे जो क्लासेस होते हैं वो ऑनलाइन में मोड में हो रहे हैं। और patna high court का जो क्लास असिस्टेंट का जो क्लास है वो तेईस फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। और जो एग्जामिनेशन का जो डेट है, करीब करीब आपको सभी को टेंटेटिव डेट पता ही चल चुका होगा, फिर भी मैं बता दे रही हूँ। ये जो अधिसूचना आई थी छः फरवरी को से आपका इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गया है। सात मार्च तक लास्ट डेट है, तीस अप्रैल को आपका एग्जामिनेशन है। लगभग लगभग सेवेंटी डेज है। सेवेंटी डेज में बहुत अच्छी तैयारी की जा सकती है और हमारे द्वारा एक अच्छा गाइडेंस आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो वैसे अभ्यर्थी जो ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फॉर्म प्रोवाइड कर दिया गया और Contact number भी दिया हुआ है, आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे इस वीडियो को बनाने का जो पर्पस, मेन जो ऑब्जेक्टिव था कि ये जो आपका जो ये वैकेंसी आई है इसकी तैयारी हम लोग कैसे करेंगे और बेहतर क्या रणनीति हो, आज की वीडियो में हम लोग स्ट्रेटेजी को जानेंगे। और इसके लिए सबसे पहले आपको सिलेबस को समझना होगा। आप देख लीजिएगा कि सिलेबस ऑलरेडी आपका जो आयोग है का जो साइट पर आपको जो अधिसूचना जो डाली गई थी एडवर्टीजमेंट, उस पर ही आपको पेज नंबर बारह में उन्नीस पेज का आपका पीडीएफ अपलोड किया गया है एडवर्टीजमेंट के साथ में। पेज नंबर बारह में आपको सिलेबस मेंशन किया हुआ है। हम लोग थोड़ा सा आराम से बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, हड़बड़ाइएगा नहीं, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा जिससे आपको चीज़ें बढ़िया से क्लियर हो जाए। ये देखिए जो आपका असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन दो हज़ार तेईस है patna high court का, इसके तहत जो एग्जामिनेशन आपका लिया जाएगा ये फोर स्टेज में लिया जाएगा। ये क्या क्या होगा? प्री होगा, रिटन होगा, फिर आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा। इसके अलावा डिटेल में चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम लोग प्री के बारे में जानेंगे। प्री जो एग्जामिनेशन होगा वो आपका ऑब्जेक्टिव नेचर का एग्जामिनेशन होगा और ऑब्जेक्टिव नेचर के एग्जामिनेशन में आपको जो इसका सेगमेंट है आपको फाइव सेगमेंट में बटे हुए हैं आपका सिलेबस को। पहला आपका जनरल अवेयरनेस है, दूसरा रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, तीसरा आपका इंग्लिश है, चौथा हिंदी, पांचवा कंप्यूटर अवेयरनेस है। तो जनरल अवेयरनेस मतलब आपको जीएस और करंट अफेयर्स दोनों ही आपको 25 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। फिर आपको रीजनिंग और मैथमेटिक्स के 25 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश के 25 क्वेश्चन आएंगे, मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, हिंदी के आपको 10 मार्क्स 15 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और कंप्यूटर अवेयरनेस के 10 मार्क्स के। टोटल मिलाकर आपको 100 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसको आपका जो अवधि होगा 2 घंटे का होगा, 40 नंबर क्वालिफाइंग मार्क्स होगा। ये हो गया आपका प्री। रिटन जो आपका होगा मतलब मुख्य परीक्षा होगा, ये डिस्क्रिप्टिव नेचर का होगा। हिंदी और इंग्लिश के टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपको इंग्लिश के 60 क्वेश्चन और हिंदी के 40 क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश में चार ट्वेंटी फोर मार्क्स क्वालिफाइंग होगा और हिंदी का 16 मार्क्स, टोटल आपको 100 में से 40 मार्क्स क्वालिफाइंग होगा और इसका जो अवधि होगा कुल मिलाकर के 3 घंटे, मतलब 3 घंटे में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों का ही पेपर देना होगा। इसके बाद बारी आएगा आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट का होगा, जो कि बिल्कुल ही क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है। फिर आएगा आपका इंटरव्यू की बारी, जो कि 10 में से आपको 3 लाना है। तो ये तो आपको अभी ऊपरी तौर पर हम लोग जान लिए कि आपका एग्जामिनेशन कितने स्टेजेस में होने वाला है। अब हम लोग पहले प्री का सिलेबस को बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। प्री का जो तैयारी है, मैंने आपको पहले ही वीडियो की शुरुआत में ही बता चुकी हूँ कि आपको करीब करीब हमारे द्वारा सिक्सटी फाइव डेज़ का क्लास दिया जाएगा, है ना, और मिनिमम तो सिक्सटी डे के क्लास होंगे ही, अगर आप छुट्टियों को अगर डिडक्ट कर देते हैं तो इन सिक्सटी डे में आपको ये जो आप सिलेबस देख रहे हैं पांचों सेगमेंट की तैयारी करवा दी जाएगी। Hindi, English, computer, quantitative aptitude और रीजनिंग और साथ साथ जीएस। तो जीएस का सिलेबस को पहले हम लोग आज समझेंगे। ये अपने आप में बहुत ही बड़ा सिलेबस होता है, हालांकि वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जनरल अवेयरनेस लिख दिया है, लेकिन आप उसको समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि यही आपको समझ जो है आपका जो रणनीति है आपको बताएगा कि किस रणनीति पे आप चलेंगे तब जाके आपकी अच्छी तैयारी हो पाएगी। जनरल अवेयरनेस मतलब आपको सामान्य जागरूकता की अगर हम बात करेंगे तो जनरल सामान्य जागरूकता में ना सिर्फ करंट अफेयर्स होता है, बाकी बा, अन्य सब्जेक्ट्स भी आते हैं। इसके लिए यहाँ आयोग ने क्लियर आपको पेज नंबर थर्टीन पर लिखा है कि जो अभ्यर्थी है उसको भारत के जो नेबरिंग, भारत और उसके नेबरिंग कंट्रीज मतलब पड़ोसी देशों के जो आपका इतिहास है, संस्कृति है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स, जनरल पॉलिसी और साइंटिफिक रिसर्च के बारे में आपको आपके पास अच्छी जानकारी होनी चाहिए। साथ ही साथ करंट अफेयर्स में आपको बुक्स और स्पोर्ट्स स्कीम्स, महत्वपूर्ण तिथियां, वैसे लोग जो कि चर्चा में रहे हैं, करंट इवेंट्स जो कि राष्ट्रीय महत्व के हैं, साथ साथ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड के बारे में भी आपको जानकारी रखनी है। सी नंबर आपको कहता है कि general science and environment applicable in day to day life, उसके बारे में भी आपको जानकारी रखनी है। साथ साथ जो सामाजिक महत्व के जो मुद्दे हैं उनके बारे में भी आपको जानकारी रखना है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो बिहार के बारे में भी आपके पास अच्छी खासी जानकारी होनी चाहिए। बिहार का इतिहास, बिहार की संस्कृति, भूगोल, अर्थव्यवस्था और जो यहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम है उसके बारे में भी आपके पास जानकारी होनी चाहिए। साथ ही साथ जनरल अवेयरनेस मतलब आपको करंट अफेयर्स, बिहार के करंट अफेयर्स के बारे में भी आपके पास अच्छा नॉलेज होना चाहिए। ये हो गया जनरल अवेयरनेस का सिलेबस। इसके बाद बारी आता है आपका रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स में अच्छे तरीके से लिख दिया है, जिसमें कि वर्बल और नॉन वर्बल दोनों ही टाइप के रीजनिंग आपको पढ़ के जाना होगा। एनालॉगी, सिमिलरिटी और difference, space visualisation, space orientation, problem solving, analysis, visual memory, discrimination, observation, relationship relationship concept, arithmetical reasoning, verbal and figural classification, arithmetical number series, non verbal series, coding and decoding, statement conclusion और सिलोजिस्टिक रीजनिंग। ये सारे रीजनिंग के सिलेबस है। उसी तरीके से आप आगे देखेंगे तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से भी प्रश्न आएंगे, जिसमें आपको number system, computation of whole number, decimal, fraction, relationship between numbers, basic arithmetic operation, percentage, ratio and proportion, average, interest, profit and loss, time and distance, time and work, height and distance और मेंसुरेशन। ये पूरा आपका रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सिलेबस हो गया है। इसके बाद आता है आपका जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश। दोनों को ही बेहतर तरीके से आराम से समझेंगे तब सब आपको तैयारी करने में आसानी होगी। देखिए, किसी भी तैयारी में आपको सिलेबस का महत्वपूर्ण रोल होता है। ये आपको बांधता है कि आपको ज़्यादा बिखराव से बचाता है। मतलब अगर आप जनरल इंग्लिश बोले तो जनरल इंग्लिश का दायरा बहुत बड़ा होता है, लेकिन अगर सिलेबस आप देखें तो समझ में आता है कि इतना ही पढ़ना है, ये नहीं कि इससे ज़्यादा आपको पूरा जो इंग्लिश का जो लैंग्वेज लिटरेचर है, ग्रामर, सब कुछ पढ़ जाना है तब जा कर के आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाएंगे। हिंदी में भी आपको ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा जो आपने वन से लेकर टेन तक जितना भी पढ़ा है वो सारा पढ़ाई पढ़ जाना। एक लिमिटेड सिलेबस जो होता है एक आपको लिमिटेशन में मानता है, जिससे आपको भटकाव से आपका वो रक्षा होता है। आप समझेंगे जनरल इंग्लिश क्या बोलता है कि इसमें आपको जो क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि जो अभ्यर्थी है उसका आपको भाषा और अंग्रेजी के भाषा और साहित्य पर अच्छा आपका पकड़ होना चाहिए, उसकी वो जांच करेगा, जिसमें आपको सही वर्ड्स का क्या इस्तेमाल करना है, phrases, idioms and ability to write the language correctly, ये आपकी जांच की जाएगी। प्रिसाइसली एंड इफेक्टिवली, मतलब कुल मिलाकर बात करें कि आप किसी भाषा को कितने अच्छे तरीके से जान सकते हैं और कितने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाएंगे, उसकी जांच की जाएगी। इसके बाद देखेंगे कि लिखा गया है कि the question will ordinarily cover vocabulary, grammar, sentence structure, synonyms, antonyms and their correct usage, spot an error, fill in the blanks, spelling and detecting misspelled words, idioms and phrases, one word substitution, improvement of sentences, active passive voice of verb, conversion into direct and indirect narration, shuffling of sentence parts, shuffling of sentence in a passage, close passage और comprehension passage। मतलब यहाँ पर आपके पास इतना नॉलेज तो ज़रूर होना चाहिए कि आप सही शब्दों का चुनाव करके सही चीज़ को लिखें, क्योंकि असिस्टेंट का काम ही होगा हाई कोर्ट असिस्टेंट का कि जो भी कार्रवाइयाँ हो रही हैं उन पर अपना जो उसको सही वे में एक्सप्लेन कर पाए, नहीं तो छोटी छोटी चूक काफ़ी किसी और के लिए बहुत परेशानी का सबब बन सकती है। जनरल हिंदी में भी देख लेंगे, जिस प्रकार से आपके पास इंग्लिश का अच्छा समझ होना चाहिए उस तरह से हिंदी की भी अच्छी समझ होनी चाहिए। मतलब कि जो भी कैंडिडेट है उसको लैंग्वेज, लिटरेचर और जो सही शब्दों का चुनाव से संबंधित आपको अच्छा जानकारी होना चाहिए। बिल्कुल ही इंग्लिश की तरह आप सही शब्दों का चुनाव करके सही मुहावरे, सही जो व्याकरण है उन सबको ध्यान में रखते हुए जो सेंटेंस है उसको फ्रेम कर पाएंगे। और साथ साथ देख पाएंगे हम लोग कि यहाँ पे व्याकरण के बारे में भी लिखा है कि इसमें शब्द रूपांतरण, संज्ञा, लिंग, वचन, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, कारक, काल, वाच्य, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, वाक्य, अपठित गद्यांश, शुद्ध वर्तनी, समानार्थी एवं विलोम शब्द, मुहावरे और लोकोक्तियाँ, ये सारे ही चीज़ों का आपके पास अच्छा नॉलेज होना चाहिए। तो ये जो चार पोर्शन आप देख रहे हैं, इसके अलावा आपको कंप्यूटर अवेयरनेस के बारे में भी लिख के रखा गया है, आप देखेंगे तो उसका भी आपको पास अच्छा नॉलेज रहेगा तभी जा करके। इसके बाद आपको मुख्य परीक्षा का सिलेबस दे के रखा है, जो डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन जो होने वाला है। डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन के बारे में भी हम लोग यहाँ समझ लेंगे। डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन का भी सिलेबस बिल्कुल ही हूबहू वही होगा जो कि आप प्री में देख पा रहे हैं, लेकिन चूंकि आपको रिटन टेस्ट होने वाला है तो आपका नॉलेज इतना अच्छा ज़रूर होना चाहिए कि आप बहुत अच्छे तरीके से जो भी एसे वगैरह राइटिंग होगी तो आप अच्छे तरीके से लिख पाएंगे, है ना। प्रोसेस राइटिंग है और अगर लेटर्स राइटिंग आती है, इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से त्रुटिविहीन शब्दों का चुनाव करते हुए लिख पाएंगे। तो इतनी नॉलेज आपके पास ज़रूर होने ही चाहिए। तो जनरल हिंदी इंग्लिश का सिलेबस बिल्कुल हूबहू वही रहेगा, अंतर ये होगा कि डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन होने जा रहा है। इसके बाद आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा जो कि थर्ड लेवल का होगा। जो फर्स्ट और सेकंड लेवल के जो अभ्यर्थी होंगे वो अगर क्वालिफाई करेंगे तब जा कर के उनका टेस्ट आएगा, जिसमें कि आपको पहला टेस्ट होगा word processing test on M S Word, second होगा स्प्रेडशीट यानी कि एक्सेल एक्सेल पर होगा, और तीसरा आपका इंटरनेट का प्रोफिशिएंसी का जांच किया जाए कि आप इंटरनेट को चला पाते हैं कि नहीं आ पाते हैं। और चौथा आपका इंटरव्यू है जो कि दस मार्क्स का है, जो जिसमें कि आपको तीन मार्क्स लाने ही लाने हैं। यहाँ पे कंप्यूटर का जो सिलेबस है वो आपको नहीं दिया हुआ है, लेकिन ये बेसिक नेचर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंप्यूटर अवेयरनेस से, है ना। वर्ड, एक्सेल, आप जिसमें डीवीडी और बाकी चीज़ों का फुल फॉर्म क्या होता है, इस टाइप के प्रश्न ही पूछा जाएगा। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, रैम रोम क्या होता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है, बट तैयारी करनी होगी अच्छी तभी जाकर के आप, क्योंकि देखिए आप ये बीपीएससी और बे की तरह नहीं है जिसमें कि आपको सिर्फ और जीएस से प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें इसका जो सिलेबस है अपने आप में बहुत वास्ट है। फिर से बता दे रही हूँ, तेईस फरवरी से हमारा जो क्लास है वो स्टार्ट हो रहा है। वैसे अभ्यर्थी जो patna high court के एग्जामिनेशन में अपेयर होने जा रहे हैं वो लोग इस एग्जामिनेशन इस क्लास के लिए इनरोल हो सकते हैं। फ़ी बहुत कम है, फ़ी बहुत ज़्यादा आपसे हैवी फ़ी नहीं लिया जाएगा। ऑनलाइन क्लासेस गूगल मीट के थ्रू कराया जाए ताकि आप मुझसे लाइव इंटरेक्ट कर पाएंगे, आपकी जो समस्या है, जो प्रॉब्लम है, डाउट्स है मुझसे डायरेक्ट पूछ पाएंगे। और लाइव क्लासेस का ये बेनिफिट होगा कि कम्प्लीटली एप्लीकेशन बेस्ड नहीं होगा। एप्लीकेशन बेस्ड होने पर क्या होता है कि आप बस क्लास होता है और आप कमेंट्स में बस प्रश्न पूछते, डाउट्स क्लियर आपका क्लियर हो या नहीं हो वो कमेंट में रह जाता है, है ना। बहुत सारे अभ्यर्थी रहते हैं, हमारे पास लिमिटेड रहेगा, आपके बैच में बहुत ज़्यादा अभ्यर्थियों को नहीं एनरोल कराया जाए, सो that कि सभी अभ्यर्थियों को पर्याप्त समय दिया जाए, पर्याप्त उन पर ध्यान दिया जाए। तो बिल्कुल ही क्लासरूम का माहौल में आपका ये जो क्लास लिया जाएगा। और नेक्स्ट के वीडियो में और भी कुछ महत्वपूर्ण हम लोग टॉपिक्स पर कवर करेंगे, खासकर patna high court और बीपीएससी 69 को लेकर के जो रणनीति है और बुक्स, जो बुक लिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कौन सा बुक्स का चुनाव करेंगे सो that कि आपकी अच्छी तैयारी हो सके। तो नेक्स्ट की वीडियो जरूर ध्यान से देंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर लीजिएगा। और नेक्स्ट के वीडियो में हम लोग जल्दी मिलते हैं। Thank you.